हेलो एवरिवन माई नेम इस सचीन और वेलकम बेक टो वर यूटूब चैनल दोस्तो टीवी एस जुपिटर एंड सुजुकी एक्सेस 125 जितना इन दोनों स्कूटर का नाम अजीब है उतने ही इसके फीचर भी काफी बढ़िया आपको दोनों में देखने को मिल जाते है इन दोनों स्कूटर के दोस्तो प्राइजीज बहुत ही आपको सेम देखने को मिलेगा जादा कुछ आफको मेजर डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा माईनर साही डिफरेंस है दो यह 3,000 का पर आपको इसमें आप बहुत सारे लोग कहता है इसमें 125 CC का इंजन मिलता है इस लात में ऐला इकन उसे भी दबा ले हैं और दोस्तों आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लें और आप फेस्बुक पेज़ भी आप लाइक करना ना भूले आपको दोनों के ही लिंक में देखने को मिल जायेंगे चली दोस्तों आज की वीडियो को मिस्टर करते हैं अगर मैं comparison कर दूँगो मैं कहा दूँगा Jupiter बढ़िया है तो आपको कि हमें तो access बढ़िया लगती है तो फिर मैं इसलिए आपको मैं looking का comparison नहीं करूँगा Suzuki XS 125 के बारे मैं बताऊंगो सब कुछ आपको इसमें कैसे कैसे features देखने को मिल जाते हैं Suzuki XS 125 के अगर हम engine की बात करें इसमें आपको single cylinder 4 stroke 2 valve SOS engine देखने को मिलता है जो 124 CC पर यह based है इसमें आपको 8.7 BHP की power देखने को मिल जाती है 7000 RPM पर जो based है और इसमें आपको 10.2 Nm का torque देखने को मिलता है जो आपको 5000 RPM पर based है इसमें आपको self start और kick start दोनों ही देखने को मिल जाती है इसमें आपको belt drive through देखने को मिलेगा और carburetor के through इसमें fuel delivery होती है अगर हम दोस्तों इसके ब्रेकिंग की बात करें access की तो आपको इसमें front में disc और drum दोनों कहीं आपको इसमें choice देखने को मिल जाएगी और इसमें आपको रेर में आपको देखने को मिलती है 130 mm की drum braking system suspensions की बात करें तो आपको इसमें advanced telescopic suspensions देखने को मिलते है और रेर में आपको swing arm suspensions देखने को मिल जाते है अगर हम दोस्तों tires and wheels की बात करें इसमें आपको front में 90 by 90 का 12 inch का tubeless tire देखने को मिलता है और इसमें आपको rear में 90 by 100 का 10 inch का tubeless tire देखने को मिलता है आपको दोनों ही इसमें आपको alloy wheels देखने को मिल जाते है wheelbase की अगर हम बात करें इसमें आपको 1265 mm का wheelbase देखने को मिलता है 160 mm का ground clearance देखने को मिल जाता है और 773 mm का इसमें आपको seat height देखने को मिलती है और fuel tank आपको इसमें 5.6 liter का देखने को मिलता है और 106 kg का इसका weight देखने को मिल जाता है दोस्तों यह तो बात ही suzuki xs 125 अब हम आपको बताते tvs jupiter 110 के बारे में जिसे हम कह सकते tvs jupiter grande tvs jupiter के आपको दोस्तों बहुत सारे वीरियंट देखने को मिलते lxvx classic grande grande इसका सबसे उपर वाला latest variant है उसके बारे में आपको बताएंगे क्योंकि इसका comparison ही है suzuki xs 125 के साथ इसके अगर हम बात करें जुपिटर के इसमें आपको सिंगल standard 4 stroke ohc engine देखने को मिलता है जो 109.7 cc पर इसकी displacement है 7.99 ps की power generate करता है 7500 rpm और 8.4 newton meter की यह torque generate करता है 5500 rpm पर इसमें आपको जोस्तों belt drive इसमें भी देखने को मिल जाती है carburetor के थूरू इसकी fuel delivery होती है तो आप देख सकते हैं इंजन में इसमें इसमें आपको थोड़ी कम power देखने को मिलती है और कम torque देखने को मिलती है जो access के मुकाबले पर दोस्तों मैं अगर बता हूँ तो मैंने खुछ चला के देखिए ज्यादा मुझे अंतर नहीं देखने का लगा दोनों की pickup और engine के बारे में आपको पता ही नहीं चलेगा जब आप चला होगो दोनों जो अगर ध्यान से देखेगा उसे ही पता चलेगा ब्रेकिंग की बात करें Jupiter की front में इसमें भी आपको drum और disc दोनों का ही आपको choice देखने को मिल जाती है अगर आप इसका lower variant लोगे तो इसमें आपको drum देखने को मिल जाती है रेर में इसमें भी आपको 110 mm की आपको drum braking system देखने को मिल जाती है suspensions की बात करें इसमें आपको फ्रेंट में advanced telescopic suspensions देखने को मिल जाते है और रेर में यहाँ पर आपको gas charged monoshock देखने को मिलते है जो काफी बढ़िया है Suzuki XS के rare suspensions के मुकाबले tire size की बात करें इसमें आपको tire size भी आपको access के मुकाबले better देखने को मिलता है इसमें आपको front and rear दोनों ही 12 inch के आपको tire size देखने को मिलते है 90 by 90 के tubeless tire alloy wheels भी इसमें आपको diamond cut देखने को मिलते है जो और भी आपको सुन्दर देखने में लगते है इसके अगर हम wheelbase की बात करें तो 1275 mm के इसका wheelbase है 10 mm ज्यादा है इसमें आपको 150 mm की ground clearance देखने को मिलते है तो 10 mm कम है सुजू की access के मुकाबले seat height आपको इसमें 765 mm की देखने को मिलती है जो आपको उससे थोड़ी सी कम है access के मुकाबले जितनी कम हो दोस्तों उतना better होता है क्योंकि लंबे लोग को ठीक होता है जो short rider होते है उन्हें दिक्कत आती है long seat से fuel tank capacity इसमें आपको कम देखने को मिलती है 5 liter की वहीं आपको access में 5.6 liter की देखने को मिलती है पर यह आपको थोड़ी सी हलकी देखने को लगती है 103 kg की क्योंकि इसका cc थोड़ा कम है दोस्तों यह तो बात ही दोनों के स्पेसिफिकेशन वाइस की जैसे कि आपने देखा कुछ कुछ चीजों में आपको जूपिटर आकर देखने को मिलती है पर में चीज दोस्तों जो है इंजन उसमें आपको सीधा सीधा आपको एकसेस 125 आगे निकलती हो जी दिखेगी दोस्तों बहुत सारे लोग कहते हैं कि माइलेज हमें एकसे 125 में बेटर देती है तो दोस्तों ऐसा बिलकुल भी नहीं है दोस्तों जैसकी आप देख सकते हैं सुजुक्वी एकसे 125 125 का एंजन है तो उसमें अगर आपको ज्यादा बेटर माइलेज देखने को मिलती है तो आप ये भी हो तो आप देखिए जूपिटर आपको 110 सीसी का एंजन है इंजन जित अराउंड चपण से 57 अजार इसकी एक शोरूम प्राइज आपको देखने को मिल जाएगी जूपिटर आपको फिफ्टी terी से 50 के बीच में अबको इसको देखने को मिल जाएगी एक शोरूम प्राइज डेली में तो दोस्तों तीन से 4 रुपे का आपको प्रैजिंग का भी क्लासिक देखने में लगती है जैसे कि आप 30-35 साल के लोगों को यह ज्यादा पसंद आने वाली है और जुपिटर राम से 20-21-22 साल के लोगों को ज्यादा पसंद आने वाली है तो दोस्तों यह अपनी अपनी चोईस हो सकती है आपको कौन सी खरीदनी है मेरी अगर बात करें तो आपको जुपिटर की तरफ जाना चाहिए यह नहीं मैं कहूँगो कि आपको एक्सेस खरीदनी चाहिए यह मैं अपनी चोईस बता रहा हूँ तो आपकी अपनी अपनी चोईस हो सकती है दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही वीडियो आपको किस तरह के लगी आप हमे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ऐसी कमपैरिजन और बाइक्स और स्कूटर के रिव्यूस के रिलेटिड वीडियोस देखने के लिए और हमें आप इंस्टाग्राम और फेस्बुक पे भी जरूर फोलो कर ले दोनों के ही लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को म मिल जाएंगे अब इस वीडियो को इधरी एंड करते हैं तब तक के लिए जया हिंद वंदे मात्रम